नमस्कार दोस्तों, विल्चेर इंडिया के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कर्मा KPAT स्टेंडिंग पाउर विल्चेर के बारे में तो ये आप देख सकते हैं कर्मा KPAT स्टेंडिंग पाउर विल्चेर अब मैं आपको इसके future के बारे में बताता हूँ, इसके function के बारे में बताता हूँ ये इसका joystick है इस type से आप इसको own कर सकते हैं इसमें horn भी दिया गया है ये speed के लिए दिया गया है, इसमें 5 speed है इसकी कम भी कर सकते हैं आप speed ये इसका standing option है इस type से आप इसको standing कर सकते हैं तो देख सकते हैं आप इस type से इसको आप तो देख सकते हैं आप ये फुले standing होगी तो देख सकते हैं आप ये standing mode में six wheel बेस हो जाता है आप देख सकते हैं six wheel तो देख सकते हैं आप ये फुले standing होगी इस type से standing होके चलती है ये बेक भी ले सकते हैं आप इसको पीछे की तरफ भी ले सकते हैं ये move करना है तो आपको joystick जिस direction में आप move करते हैं हो जाएगी ये wheelchair अब ये डाउन हो रही है कर वहफ हो क्या देख मा कर अहाँ बादा क्रिक बार्णेख क्यों सज़गर में आपके हैं क्यों से जाँ ये झाल दो में अपके हैं अब हम आपको इसके टिल्ट फंचिन के बारे में बता दें ये टिल्ट फंचिन के लिए स्वीच आपको पुश करना रहेगा देख सकते हैं इस टैप से आप इसको रिकलाइन कर सकते हैं टिल्ट ये फुली रिकलाइन होगी अब रिकलाइनिंग मोड में भी इसको चला सकते हैं पर देख सकते हैं आप टापग कर दो आप डाप इसको लिए कि इस टाइब से आप इसको यूज कर सकते हैं तो देख सकते हैं कि इस सकते हैं यूज कर गलो घबते हैं तो देख सकते हैं कि इसा Reclining Mode Tilt Function आप देख सकते हैं इस विल्चेर का इस टाइप से आप इसको Tilt कर सकते हैं Tilt में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं देख सकते हैं करमा का बहुत ही अच्छा पाउर विल्चेर है अब हम आपको इसका Standing Mode दिखाईए